जी हाँ गाइज, मेरे को यहाँ पर TalkBack का एक और अपडेट आ चुका है। मेरे को 13.1 का एक अपडेट ऑलरेडी आया था, लेकिन यहाँ पर मेरे को एक और अपडेट देखने को मिला है। तो क्या ये अपडेट है, क्या इसमें कुछ नया है और अपडेट का पूरा कंसेप्ट क्या है, फंडा क्या है, किस प्रकार अपडेट्स मिलते हैं, ये धीरे धीरे क्यों मिल रहे हैं भैया, एक साथ फीचर क्यों नहीं दे रहा TalkBack, ये भी मैंने आपको सब कुछ डिटेल में बताया है। और स्पेल चेक वाला फीचर किस प्रकार काम करेगा वो भी मैंने बताया है। मेरे को कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर आई है इसको अपडेट करने के बाद, ये भी मैंने आपको बताया। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत काम की है, एंड तक देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। वीडियो में लाइक करके जाया करो यार, एक बार आते हो ना वीडियो में लाइक ज़रूर कर दिया करो, इससे हमको बहुत मोटिवेशन मिलता है। आपका कुछ नहीं जाता लेकिन हमको बहुत उत्साह मिलता है। सब्सक्राइब कर लो चैनल को, वो और भी बढ़िया है, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस यार मिलती रहेंगी, आपको नॉलेज मिलती रहेंगी, तो ज्ञान बांटने से बढ़ता है, तो शेयर भी कर दो। तो सब कुछ करो और एंड तक देखना। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, यहाँ पर हम गूगल प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और यहाँ पर हमने TalkBack को सर्च करके ऑलरेडी रखा हुआ है,
Google Play Store. Play Store. Image of app or game icon for Android Accessibility Suite. Android Accessibility Suite. Google LLC.
तो इस पर क्लिक करते हैं।
Search Google Play button.
तो यहाँ पर गाइस सबसे पहले मैं दिखा दूँ, मेरा TalkBack 13.1 चल रहा है, है ना, जिससे कि आपको ये कंफ्यूजन दूर हो जाए कि ये 13.1 का अपडेट नहीं है, उसके बाद का भी एक अपडेट है।
Speech rate.
है तो TalkBack 13.1, लेकिन मेरे फ़ोन में देखते हैं क्या वर्जन चल रहा है।
Talkback. Text to speech settings. Talk.
TalkBack सेटिंग में चलेंगे,
Talkback setting. Tutorial and help. Advanced settings. General. Uh, Open Talkback. Open Talkback at the Play Store. Current Talkback version. 13.1.
है ना, 13.1 है। बैक करते हैं अब हम, और अब यहाँ पर देखिए जनवरी इलेवेंथ 2023, मतलब ये पहली चीज़ तो डेट्स बहुत पहले की दिखाता है।
Place. What's new? What's new? Last updated January 11th, 2023.
ये डेट उस टाइम की दिखाता है जब यहाँ पर TalkBack लॉन्च कर देता है अपडेट। वो सबसे पहला फ़ोन होता है जिस पे कि अपडेट आई होती है, तो ये उसके हिसाब से डेट्स दिखाता है।
Update. Button.
तो यहाँ पर देखिए अपडेट मांग रहा है,
Uninstall. Button. Google LLC. Android Accessibility Suite.
तो
Image of app or game icon for Android Accessibility Suite.
तो ये यहाँ पर अपडेट आई है तीन एम बी की।
More options. What's new? What's new? Last up.
What's new पढ़ते हैं,
Google Play. Includes TalkBack, accessibility menu and more. About this app. TalkBack 13. What's new?
What's new देखते हैं।
TalkBack 13. Fixed issue with some Braille keyboard gestures.
तो यहाँ पर बस इतना ही लिखा हुआ है, fix issues with some braille gestures, बस इतना ही लिखा है, है ना। अब हम इसको अपडेट करेंगे और ये अपडेट होने के बाद हम आपसे बात करते हैं।
Play Store. Update button.
सो गाइज, यहाँ पर ना मेरे को ऐसा लग रहा है कि जिन फ़ोनों को अभी तक TalkBack 13.1 अपडेट मिल चुका है ना, जो आया था कुछ छः सात कुछ तो एमबी का आया था, तो उन्हीं लोगों को जो है ना अभी ये वाला अपडेट मिल रहा है तीन एमबी वाला जो मैंने आपको बताया है। क्योंकि मेरे को रेडमी नोट 11 में अभी तक भी talkback talkback 13.0 ही चल रहा है और उसमें कोई भी अपडेट नहीं आया 13.1 का। लेकिन ये लावे में मेरे को ऑलरेडी अपडेट मिला था 13.1 का और फिर से ये अपडेट आया है। तो इससे ये समझ में आ रहा है कि अभी ये उन्हीं लोगों को मिल रहा है जिनको 13.1 ऑलरेडी मिल चुका है। तो यहाँ पर आपको वेट करना है, 13.1 आपको इकट्ठा ही मिलेगा भैया, सब कुछ हाथ में मिलेगा। जिन लोग को नहीं मिला ना कोई नहीं, मैं भी उनमें से एक हूँ, मेरे पर्सनल फ़ोन में नहीं मिला है कुछ, लावे में मिला है। तो यहाँ पर इकट्ठा ही सब कुछ मिल जाएगा आपको। तो अपडेट करते हैं, फिर आपसे बात करते हैं। यहाँ पर हमने जो है इसको अपडेट कर लिया यहाँ पर देखिए।
Uninstall. What's new? What's new? Last updated January 11th, 2023.
Uninstall आ रहा है। Update नहीं आ रहा है ना, अभी अपडेट हो चुका है तो मैं talkback सेटिंग में चलता हूँ।
Talkback. Text to speech. Talkback settings. Talkback settings.
अब गाइज़ यहाँ पर हम देखते हैं क्या क्या नया आया है, हमने क्या क्या यहाँ पर एक्सप्लोर करके देखा है।
Talkback. New features in Talkback.
सबसे पहले ये लोग बोल रहे थे ब्रेल के जेस्टर इंप्रूवमेंट हुआ है तो देखते हैं।
Navigate. Braille heading.
Braille में चलेंगे।
Braille keyboard.
Braille keyboard यहाँ पर रिव्यू जेस्टर मैंने किए
Braille keyboard. Include reverse dots. Include all layout. Adapt. Review all gestures.
But यहाँ पर आपको
Braille keyboard gestures.
कोई एक्स्ट्रा नया जेस्टर देखने को नहीं मिला है बट यहाँ पर इन्होंने कभी कभी क्या होता था कि जेस्टर वगैरह अप्लाई नहीं होते थे, समस्या आती थी तो यहाँ पर इंप्रूवमेंट हुआ है।
To move the cursor backwards, swipe up.
Gesture बिल्कुल सेम है है ना? तो यहाँ पर मैं ये क्लियर कर दूँ, जेस्टर कोई नया ऐड नहीं हुआ है, ना नॉर्मल कोई जेस्टर ऐड हुआ है कस्टमाइज करने वाला, ना कोई ब्रेल वाला जेस्टर ऐड हुआ है। सिर्फ़ यहाँ पर जो ब्रेल कीबोर्ड में आप टाइपिंग करते हो, उसमें अगर कभी कभी जेस्टर वगैरह परफॉर्म नहीं होते तो उसको सॉल्व किया गया, उसको ऑप्टिमाइज किया गया। ये ब्रेल में यहाँ पर सिर्फ़ इतना है और कुछ नहीं आया है है ना?
Braille keyboard.
अब मैं बैक चलता हूँ।
Preferred. Review all. Talkback settings.
अब यहाँ पर मेरे को एक और चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है, लाइव वीडियो बनाते बनाते, और ये अपडेट करने के बाद हो रहा है, I don't know why, but यहाँ पर मैं जब बैक कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये जो विंडो है ना स्पीक नहीं कर रहा। मतलब जैसे मैं बाहर गया, जैसे मैं
Braille heading. Cover proximity sensor to stop speed. Customize menus.
इसमें चलेंगे,
Customize menus.
ये देखिए इसको नेविगेट अब बोलना चाहिए, बोल नहीं रहा ये।
Talkback settings.
ये भैया पुछ पुछ कर रहा है बस, ये पानी जैसी आवाज़ आ रही है भैया पुछ पुछ की,
Talkback. Navigate. Braille display. General heading.
है ना। मतलब जहाँ से अगर हम कहीं बाहर जा रहे हैं और जब ऑटोमेटिक फोकस किसी पे आ रहा है ना, तो ये मेरे फ़ोन में स्पीक नहीं कर रहा है, पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पर मुझे नहीं पता ये मेरे फ़ोन में हो रहा है या बग है ये, लेकिन ये अपडेट करने के बाद ही हुआ है।
Braille display. Braille keyboard.
अभी मेरे को एंड में बहुत कुछ समझाना है आपको, वीडियो एंड तक देखना।
Braille heading.
अब यहाँ पर एक और चीज़ मैंने नहीं देखी है,
Cover proximity. Customize menus.
Customise reading control में चलेंगे।
Custom. Customize. Customize talkback men. Customize reading controls. To use the reading controls, swipe up then down.
अब गाइज मेरा ये फ़ोन Android 10 पे है, इसमें यहाँ पर रीडिंग कंट्रोल में आप पिछली वीडियो एक बार ज़रूर देख लेना talkback की, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो। रीडिंग कंट्रोल में यहाँ पर मेरे को एक्शन बटन नहीं मिला है, जो कि सबको मिल रहा है, क्योंकि Android 10 में शायद इसलिए अभी भी नहीं मिला है। लेकिन यहाँ पर एक ऑप्शन मेरे को मिली है, वो miss smell, Miss Smell ये कौन सी होती है भैया मिस स्मेल, लेकिन मिस स्पेल का ऑप्शन मिल गया है सबसे ऊपर,
Customize reading. Ticked. Navigate up. Cust. Reading. Heading. Ticked. Tick box. Spell check. Jump between misspelled words.
ऊपर चढ़ा दिया भैया इन्होंने पूरा, लो देख लो नया फीचर। तो यहाँ पर गाइज ये मेरे को मिला है, और यहाँ पर ये वास्तव में जब मैं कीबोर्ड ऑन कर रहा हूँ तब शो कर रहा है। ये पहली जो अपडेट आई थी इससे पिछली, उसमें मेरे को नहीं मिला था, है ना। लेकिन अब यहाँ पर मेरे को ये spell check वाला अपडेट इस अपडेट के बाद देखने को मिला है। तो मुझे ऐसा लग रहा है धीरे धीरे जो अपडेट्स आ रहे हैं उनमें फीचर भी रोल आउट हो रहे हैं, और ज़रूर ये एक्शन बटन वाला भी है ना, ये सारे फीचर Android 10 9 वालों को भी मिलने चाहिए, मिलेंगे मेरे को लगता है।
Ticked. Tick box. Spell check.
Jump between misspelled words.
तो यहाँ पर गाइस ये फीचर तो मिल गया, लेकिन ये काम कैसे करता है वास्तव में, ये यहाँ पर अभी तक ना TalkBack ने बताया ना ये एक अच्छे से काम करता है। मैंने इसके पीछे बहुत दिमाग दौड़ाया है। यहाँ पर मैं आपको कीबोर्ड में लेके चलता हूँ।
Cus-
बाकी और यहाँ पर मैं बता दूँ, इसमें कुछ भी नया नहीं है मेरे फ़ोन में, है ना। बस यहाँ पर ब्रेल कीबोर्ड में जो इंप्रूवमेंट हुई है जेस्टर में, और ये मेरे को नया ऑप्शन देखने को मिला है, बस इतना ही है। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगा एंड में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको ज़रूर देखना। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले कीबोर्ड में चलता हूँ,
Google Lens. WhatsApp. U. It's O. Files.
ओ आई नोटपैड में चलेंगे।
Edit note.
अब यहाँ पर देखिए ये भी दिक्कत आ रही है, मतलब नहीं बोल रहा यार कुछ, पता नहीं क्यों।
Helo me nama ice bars. Edit box.
तो ये देखिए यहाँ पर कितने मिस स्पेल वर्ड्स हैं, है ना। हेलो का मैंने एक एल, एक एल हटा दिया, है ना। माई का मैंने एम वाई की वाई की जगह पता नहीं क्या लिख दिया। नेम में मैंने एन ए एम ए लिख दिया, एन ए एम ए, है ना, ई हटा दिया। इसमें मैंने I S E लिख दिया, बड़े मस्त मस्त स्पेलिंग लिख रहा हूँ मैं। मैंने पारस का पी ए आर एस लिख दिया, पारस। मैं खुद ही बिगाड़ रहा हूँ सब कुछ। लेकिन अब यहाँ पर देखिए कितने मिस स्पेल वर्ड्स है, तो मेरे को इसको करेक्ट करना चाहिए ना। इसको अगर मैं जी बोर्ड का यहाँ पर करेक्शन लूँ तो यहाँ पर देखिए
Words. R. Ice. Nama. Me. Helo. Beginning of field.
हीलो में देखते हैं।
Helo.
अब यहाँ पर देखिए ये मेरे को ऊपर जी बोर्ड का सजेशन आ रहा है, मैं इस पर क्लिक करके इसको सही कर सकता हूँ।
Hello. Window port. Edit. Hello. Hello replaced hello. Hello.
देखिए सही हो गया।
Editing. 26 edit note. Editing. Hello sir me nama ice bars. Edit box.
तो यहाँ पर हेलो सर कर दिया मैंने गलती से, लेकिन ये जी बोर्ड का ऐसे करेक्शन होता है, जो भी हम गलत लिखेंगे ऊपर सजेशन आता है। लेकिन अब क्या इसका सजेशन आ रहा है, मैं करेक्टर वर्ड करता हूँ।
Lines. Words. Characters.
अब यहाँ पर spell check में आ गया।
Spell check.
अब मैं स्वाइप डाउन करता हूँ, ये देखिए अब करेंगे गाइज यहाँ पर आप कुछ भी लिख लो, किसी भी कीबोर्ड में चले जाओ, चाहे एक भी स्पेलिंग गलत हो, तो जमाने भर की स्पेलिंग गलत करो, यहाँ पर नो मिस स्पेल वर्ड फाउंड ही आएगा।
No misspelled word is found. No misspelled word is found. No mis no misspelled word is found.
और कोई तरीका भी नहीं है। यहाँ पर आप डायरेक्टली जंप कर सकते हो पूरे कीबोर्ड में, अगर कहीं कहीं स्पेलिंग गलत है तो वहाँ पर आपको सीधा लेके जाएगा। और मुझे लगता है कि यहाँ पर जी बोर्ड के सजेशन से आप उसको ठीक कर सकते हो। मुझे ऐसा लगता है सिर्फ ये जंप करवाने का काम करेगा, बाकी आप जी बोर्ड से उसको ठीक करोगे। लेकिन यहाँ पर ये जंप नहीं करवाया हमको।
No misspelled word is found.
अब मैं जैसे वर्ड्स के द्वारा आगे जाऊंगा, माई, अब मी मैंने यहाँ पर देखते क्या क्या सजेशन आ रहा है ऊपर,
Char- words. Me. Seven. Window port. Min. Nine. Min.
तो यहाँ पर हमारा My suggestion दिखाई देगा।
At min. Window port. N. 27 edit note. Setting.
इस प्रकार ये जी बोर्ड में सजेशन दिखा रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं जैसे ही इस TalkBack के जेस्टर के द्वारा यहाँ पर spell check में आया,
Carry. Spell check. No mis no misspelled word is found.
यही बताएगा। आप अप करो, डाउन करो, कुछ भी करो। तो यहाँ पर इससे ये साबित होता है,
OI notepad. Quick step.
ये देखो पढ़ नहीं रहा भैया कुछ, मेरे को पहले ही पता लग गया नहीं पड़ेगा। तो इससे ये साबित होता है गाइज कि ये फीचर अभी आया तो है, हो सकता है ये इंग्लिश लैंग्वेज के लिए प्रॉपर काम ना कर रहा हो, लेकिन गूगल है तो इंग्लिश लैंग्वेज ही यहाँ पर मेन इसकी प्रेफरेंस होनी चाहिए।
या यहाँ पर ये एंड्रॉइड टेन में अच्छे से काम नहीं कर रहा है, या ये फीचर अभी डेवलपिंग मोड में है है ना, यही इसके कारण है ये फीचर तभी काम नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ पर ये फीचर मेरे को ऐसा लगता है इस प्रकार काम करेगा कि ये सिर्फ जंप करवाएगा और वहाँ से आप जी बोर्ड से उसको ऊपर जैसे सजेशन आए थे वहाँ से आप करेक्ट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर ये आपको इसलिए दिखाया क्योंकि ये फीचर मिला मेरे को अभी है इस अपडेट में। तो यहाँ पर गाइस हो क्या रहा है मैं समझाता हूँ। अब आ जाओ भैया मेरे पास, बैठ जाओ सब, बैठ जाओ, हाँ बैठ गए। तो यहाँ पर अब मैं बताता हूँ आपको TalkBack यहाँ पर करता क्या है। कोई भी अपना TalkBack का नया वर्जन रिलीज करता है, चाहे ट्वेल्व हो, थर्टीन हो, TalkBack नाइन का ज़बरदस्त था भैया। तो यहाँ पर कभी भी एक साथ सारे फ़ोनों में अपडेट आया ज़िंदगी में नहीं है, है ना। यहाँ पर जब भी आया धीरे धीरे आया है। और यहाँ पर TalkBack ने ये कह दिया था कि TalkBack का जो नाइन अपडेट है ये TalkBack ने नहीं कहा था, मतलब लोगों ने कहा था कि सिक्स में नहीं आएगा, एंड्रॉइड सिक्स मार्च मतलब नहीं आएगा, आएगा तो बहुत ही लिमिटेड फीचर्स के साथ आएगा। लेकिन यहाँ पर मेरा जी टू प्रो में TalkBack नाइन का अपडेट आया था बहुत समय के बाद, पहले टेन ट्वेल्व वालों को मिला था, इलेवन वालों को, फिर मेरे को बहुत देर बाद सिक्स में भी मिला था, मतलब उम्मीद ही छोड़ दी थी हमने कि सिक्स में आएगा, लेकिन वो अपडेट आया। तो यहाँ पर TalkBack अपने जो अपडेट्स है ना वो सब लोगों के लिए रिलीज़ करता है, सब लोगों को सेम फीचर प्रोवाइड करता है, बट धीरे धीरे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर गाइज TalkBack को यूज़ करने वाले बहुत सारे लोग हैं, लोगों के फ़ोन में, सबके फ़ोन में इंस्टॉल है TalkBack, लेकिन जो यूज़ करने वाले हैं ना, प्रेफरेंस उन्हीं को दी जाती है अपडेट देने में। तो यहाँ पर जो है TalkBack धीरे धीरे अपडेट देता है और यहाँ पर एक साथ सभी अपडेट में सभी फीचर को कवर नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि गाइज यहाँ पर सिक्सटी फोर बिट होती है, एक थर्टी टू बिट होती है। तो थर्टी टू बिट के लिए अलग TalkBack बनाया जाता है, सिक्सटी फोर बिट के लिए अलग TalkBack बनाया जाता है, क्योंकि एक बहुत बड़ा ऐप है, screen reader एक्सेसिबिलिटी जैसी बहुत खतरनाक परमिशन यहाँ पर ये लेता है, जिसके लिए एंड्रॉइड के साथ इसको अच्छे से जो है कंपेटेबल होकर लॉन्च होना पड़ता है। तो इसी कारण से गाइस ऐसा होता है कि यहाँ पर ये जो TalkBack के अपडेट्स आते हैं, यहाँ पर अभी तो सबको सेम मिल रहा है, धीरे धीरे सब फ़ोनों के लिए अलग अलग लॉन्च होगा, तब आपको सारे फीचर रोल आउट होते हुए मिलेंगे। अब यहाँ पर मेरे को क्यों ऐसा हो रहा है कि मेरे को इसमें कम फीचर मिल रहे हैं, कभी ज़्यादा मिल रहे हैं, तो क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि वो एक ही अपडेट अभी लॉन्च कर रहा है हर जगह और वो अभी सब फ़ोनों के साथ कंपेटेबल नहीं है सभी फीचर्स। तो धीरे धीरे, और यहाँ पर स्पेशली TalkBack मेंशन करता है, TalkBack मेंशन करेगा कि एंड्रॉइड थर्टीन के लिए ये ये फीचर्स है, ये आपको नहीं मिलेंगे। बाकी के फीचर जैसे कि एक्शन वाले में ऐसा कुछ नहीं लिखा था थर्टीन के लिए, ये मेरे को मिलेगा लावे में मिलेगा मेरे, तो मेरे लावे में कब आएगा? जब उसके लिए कंपेटेबल होगा या और अपडेट्स आएंगे या उस मॉडल के लिए या एंड्रॉइड टेन के लिए लॉन्च किया जाएगा। तो सिंपल सा यहाँ पर आप समझो, फ़ोन के साथ कंपेटिबिलिटी को देखते हुए TalkBack धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे talkback update roll out करता है। लेकिन अभी जो अपडेट्स आ रहे हैं वो एक ही अपडेट आ रहा है, है ना, सभी को वही अपडेट मिल रहा है, तो इसलिए सब फीचर TalkBack के साथ कंपेटेबल नहीं है फ़ोन में। तो इसीलिए यहाँ पर आपको वेट करना है, धीरे धीरे आपको फीचर मिलेंगे। मुझे ये जैसा कि मिला, पिछले अपडेट में ज़्यादा कुछ था नहीं, है ना, यहाँ पर ये मिला, और लेकिन ये दिक्कत भी आ गई जो मैंने आपको बताई, जो मेरे को लगी वो हो सकता है सबके साथ ना हो। तो ये यहाँ पर TalkBack का फंड है, पूरा कंसेप्ट है जो आपको समझना है, अपडेट मिलती कैसे है।
तो उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए। उठ जाओ भैया जो बैठे थे, उठो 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 उठो। ना ना कमेंट तो कर दो यार, कमेंट करके बताओ पहले वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग अबाउट पेज से जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप्स बनाए गए हैं तो वो भी वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।